Hello everyone, this is Anurag Jha and welcome to Education Baba. आज के इस लेक्चर में हम लोग ट्वेल्थ का जो एग्जाम हुआ है एक फरवरी 2021 को, इसको जो है हम लोग यहाँ पे इस सेट को यहाँ पे एक एक करके देखेंगे और सारे प्रश्न जो आपके 100 यहाँ पे पूछे गए हैं मैं सभी के आंसर्स बताऊंगा और आप लोग जो है अपने अपने सेट के अनुसार यहाँ पे सभी प्रश्नों को जो है मिलाते हुए चलेंगे, ठीक है। और आपको जो यहाँ पे पहले 50 प्रश्नों का जवाब देना था, यानी कि जो 100 में से कुल 50 प्रश्नों का जवाब यहाँ पे देना था, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको सभी प्रश्नों को बताऊंगा और इसमें से ये भी बताऊंगा कि दो जो प्रश्न है यहाँ पे, ठीक है, वो आपको यहाँ पे ऑप्शन में ही गलत बताया गया है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें मैं आपको क्लियर करता हुआ चलूँगा। ये सारे प्रश्न यहाँ पे एक एक करके हम लोग डील करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ और जो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि मेरे चैनल से जो यहाँ पे आपको 90 प्रश्न जो कुल पूछे गए हैं, यहाँ जितने भी ऑब्जेक्टिव हैं, ऑब्जेक्टिव में 100 में से 90 प्रश्न मैंने आपको बताए हुए हैं ऑलरेडी, बहुत अच्छे से डिस्कस करके दी हुई थी, ठीक है। तो मेरे जो भी स्टूडेंट होंगे जो मुझको फॉलो कर रहे होंगे वो बिल्कुल भी यहाँ पे 50 में 50 नंबर लाएंगे, ठीक है। वो बहुत अच्छे से उनकी तैयारी होगी यहाँ पे। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न क्या कहता है कि भारत चीन का युद्ध कब हुआ, तो ये सभी को पता है, डी यहाँ पे उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, ठीक है। दो नंबर प्रश्न है कि भारतीय विदेश नीति का आधार क्या है, ठीक है, तो इनमें से सभी हो जाएगा, विश्व शांति, शांति सहअस्तित्व और पंचशील। सो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कहता है तीन नंबर प्रश्न की परंपरागत सुरक्षा नीति में कौन-कौन से तत्व हैं, तो याद रखिए यहाँ पे भी आपका ऑल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चार नंबर प्रश्न कहता है कि किसने कहा था कि स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे हम लेकर रहेंगे, तो ये बोले थे बाल गंगाधर तिलक। सो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। पाँच नंबर प्रश्न कहता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में बंदी बंदियों को जो संवैधानिक अधिकार यहाँ पे दिए गए हैं, तो याद रखिए इसको अनुच्छेद 22 के तहत जो है कुछ यहाँ पे क्या किया गया है, बंदियों को भी जो कुछ संवैधानिक अधिकार दिया गया है, ठीक है। छः नंबर प्रश्न कहता है कि भारत में किस तरह की कार्यपालिका है, तो भारत में नाम मात्र की कार्यपालिका, वास्तविक कार्यपालिका, बहुत कार्यपालिका सभी हैं। सो यहाँ पे डी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सात नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय संसद के उच्च अथवा द्वितीय सदन का नाम क्या है, तो देखिए उच्च सदन को हम लोग राज्यसभा बोलते हैं। सो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न है कि लोकसभा में बिहार में बिहार के संसदों की संख्या कितनी है, तो चालीस है। बिहार में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है, चालीस है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। आठ नौ नंबर प्रश्न कहता है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति दो आंग्ल भारतीयों को मनोनीत कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि 331 अनुच्छेद जो है इसके तहत क्या करते हैं राष्ट्रपति एक जो दो आंग्ल भारतीयों को यहाँ पे करते हैं मनोनीत। सो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उसका दस नंबर प्रश्न है कि साधारण विधेयक को राज्यसभा कितने दिनों तक रोक सकती है। देखिए साधारण विधेयक को राज्यसभा कितने दिनों तक रोक सकती है, छः माह तक। सो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ग्यारह नंबर प्रश्न कहता है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का होता है। सो यहाँ पे क्यों, क्योंकि ये उच्च सदन होता है, तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद जो है बारह नंबर प्रश्न कहता है कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं? तो दोनों सदन के जो जब दोनों सदन का संयुक्त बैठक होता है तो लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। सो सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तेरह नंबर प्रश्न कहता है कि अखिल भारतीय सेवाएँ स्थापित करने के दृष्टि से विशेष महत्व किसका है? तो याद रखिए अखिल भारतीय सेवा जो सिविल सर्विसेज होते हैं उसमें राज्यसभा का प्रस्ताव ज़्यादा मान्य होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसके लिए जो है ये यही जिम्मेदार होते हैं। चौदह नंबर प्रश्न है कि प्राकलन समिति के सदस्य कौन होते हैं? तो देखिए प्राकलन समिति में जो है आपके सिर्फ यहाँ पे कौन आएंगे, लोकसभा के सदस्य ही आएंगे। कौन आएंगे? लोकसभा के सदस्य ही यहाँ पे आपको चुने जाएंगे। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि चौदह का जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। सो बी आंसर सही हो गया। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा और विधान परिषद दोनों का जो यहाँ पे छः वर्ष होता है। सो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। उसका सोलह नंबर प्रश्न है कि विधान परिषद का सदस्य सदस्य निर्वाचित होने के लिए कितनी उम्र आवश्यक है? तो विधान परिषद में तीस वर्ष, ठीक है। सो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? तो समवर्ती सूची जो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। सो सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग अठारह नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि निम्न में से कौन संघ सूची का विषय है? तो याद रखिए यहाँ पे जो आपका संघ सूची, देखिए संघ सूची मतलब क्या है, केंद्र सूची। तो केंद्र सूची में जो है आपको यहाँ पे रक्षा जो है वो केंद्र सूची का विषय है। सो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है उन्नीस नंबर प्रश्न कहता है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में कौन से विषय जोड़े गए? तो ये फौजदारी विषय जो है ये जोड़ दिया गया था। सो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। न्यायिक व्यवस्था वाला जो है पोर्शन जोड़ा गया था। उसके बाद जो बीस नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय संघ में अवशिष्ट शक्तियाँ किसके पास हैं? देखिए भारतीय संघ में जो शेष जो शक्तियां बचती है वो केंद्र के पास होती है। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद इक्कीस नंबर प्रश्न कहता है कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस तत्व पर बल देता है? देखिए प्राकृतिक न्याय का जो सिद्धांत होता है, ये क्वेश्चन जो है आप लोग खुद से यहाँ पे अटेम्प्ट करिएगा और यहाँ मेरे हिसाब से डी होना चाहिए, लेकिन आप लोग खुद देख लीजिएगा और कमेंट करिएगा। जिन भी बच्चों को पता हो वो कमेंट जरूर से करिएगा, मैं उसको पिन अप कर दूंगा जो भी सही आंसर होगा इक्कीस का, ठीक है। इसके बाद हम लोग बाईस नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि न्याय व्यवस्था को सुरक्षित रखने में किस तत्व की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है? तो देखिए प्रभावी और संवैधानिक यहाँ पे न्यायिक व्यवस्था, ठीक है, ये जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद जो तेईस नंबर प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अंतःकरण की स्वतंत्रता देता है? तो नैतिक अधिकार जो है अंतःकरण की स्वतंत्रता देता है। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है कि किसने कहा कि कानून, देखिए ये सब ये जो प्रश्न है ना तेईस चौबीस पच्चीस, ये सब जो है ना आपके इलेवेंथ के बुक से हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है कि किसने कहा कि कानून के बल के बिना अधिकार के एक शब्द की तरह है जिसे मनुष्य की कोई मनुष्य की कोई सुरक्षा नहीं हो सकती है। तो देखिए इसको जो किसने बोला था, तो देखिए यहाँ पे जो थॉमस हॉब्स ने बोला था, क्या बोला था, थॉमस हॉब्स ने ये बात बोली थी। सो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न कहता है कि 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने कौन सी घोषणा अपनाई थी, ठीक है। तो ये जो है मानवाधिकारों की जो सार्वभौम जो यहाँ पे घोषणाएं हैं उसको अपनाई थी। सो यहाँ पे ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न कहता है कि अधिकारों की सुरक्षा सामाजिक उपयोगिता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया। देखिए अधिकारों की जो सामाजिक उपयोगिता है ना, इसको प्रतिपादित किया था जॉन लॉक ने। कौन ने, किसने किया था, जॉन लॉक ने। अगेन ये जो है इलेवेंथ का क्वेश्चन है। उसके बाद जो है सत्ताईस नंबर प्रश्न कहता है कि अधिग्रहण युक्त व्यक्तिवाद की अवधारणा किसने चिं-, किसके चिंतित में निहित है, चिंतन में जो है निहित है। देखिए अधिग्रहण युक्त व्यक्तिवाद जो है ना, ये आपको कहाँ से मिल जाएगा, तो ये जो है टी एच ग्रीन और एक थे टी एच ग्रीन थे और एक हॉब्स थे, ठीक है। सो यहाँ पे ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो सत्ताईस का ए ऑप्शन कंफर्म है, सही हो जाएगा। उसके बाद अट्ठाईस नंबर प्रश्न कहता है कि नागरिक गणतंत्रवाद का सूत्र किसने प्रतिपादित किया था। तो नागरिक गणतंत्रवाद, ठीक है, यानी कि सिविक रिपब्लिकनिज्म जो है किसने प्रतिपादित यहाँ पे किया था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा रूसो हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न कहता है कि निष्क्रियवाद प्रतिबंध प्रतिपादित किया गया था, तो निष्-, नागरिक निष्क्रियवाद जो है किसने दिया था, तो याद रखिएगा ये जो है जुगेर्न हेबर मानस ने दिया था। किसने दिया था, जुगेर्न हेबर मास ने दिया था। सो ये ऑप्शन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तीस नंबर प्रश्न क्या कहता है कि किसने कहा था कि धर्म लोगों के लिए एक अफीम की तरह है, तो ये कार्ल मार्क्स ने कहा था। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतीस नंबर प्रश्न है कि विकेंद्रीकरण किस शासन की व्यवस्था है, तो ये जो है संघ-, संघात्मक शासन की एक व्यवस्था होती है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न की कि भारतीय संविधान की किस सूची पर केंद्र और राज्य दोनों ही जो है यहाँ पे विधायिका यानी कि कानूनें जो है यहाँ पे बना सकती हैं। जो दोनों विधायिका है, राज्य की विधायिका और केंद्र की विधायिका दोनों समवर्ती सूची में बनाती है। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न कहता है कि दक्षेस का पहला सम्मेलन किस देश में हुआ था, तो याद रखिए दक्षेस का पहला सम्मेलन ढाका में हुआ था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं आगे, बांग्लादेश यहाँ पे सही आंसर है। चौंतीस नंबर प्रश्न कहता है कि नगर निगम स्थापित होने के लिए कम से कम कितनी जनसंख्या होनी चाहिए, तो पाँच लाख से अधिक होनी चाहिए, ठीक है, यानी कि ये मोर देन फाइव लाख यहाँ पे सही आंसर होगा, यानी कि सी ऑप्शन हमारा सही हो गया। उसके बाद पैंतीस नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार जो व्यक्ति पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें कम से कम कितने वर्ष निवास करना होगा? देखिए छियासी से पहले दस वर्ष था, सॉरी पाँच वर्ष था, लेकिन छियासी के बाद जो है ये दस वर्ष कर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे दस वर्ष आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पे क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब अभी जो है सात वर्ष है, लेकिन उस छियासी वाला जो है दस वर्ष था, ठीक है। सो आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, दस वर्ष। उसके बाद हम लोग बात करते हैं छत्तीस नंबर प्रश्न की कि हमारी नियोजन व्यवस्था किस विचारधारा पर जो है यहाँ पे आश्रित है? तो ये जो है लोकतांत्रिक समाजवाद पर आधारित है, ठीक है, क्योंकि नेहरू जी जो थे वो समाजवाद के बहुत कट्टर यहाँ पे समर्थक थे। सो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न कि किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ कार्यक्रम को विशेष स्थान दिया गया है? तो देखिए गरीबी हटाओ जो है इकहत्तर से इकहत्तर के बाद जो आई थी सरकार, ठीक है, उसके बाद जो है चौहत्तर से उनासी वाला जो पंचवर्षीय योजना चला था उसके बीच दिए थे, ठीक है। सो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्या सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अड़तीस नंबर प्रश्न कहता है कि किस संविधान संशोधन द्वारा नगर निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो देखिए नगर निकायों को चौहत्तरवां संविधान संशोधन, सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद उनचालीस नंबर प्रश्न कहता है कि अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की थी? तो ये जो भीमराव अंबेडकर जी किए थे, सो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद जो है चालीस नंबर प्रश्न कहता है कि भारत के वर्तमान राष्ट्रपति का नाम क्या है? देखिए भारत के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो रामनाथ कोविंद हैं। कौन है? रामनाथ कोविंद। सो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद इकतालीस नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि क्षेत्रीय दलों के शक्तिशाली होने से भारत में संघवाद का कौन सा प्रतिमान उभर रहा है? तो देखिए यहाँ पे जो है संघमान का कौन सा प्रति, यहाँ पे तो सहकारी संघवाद, जिसमें क्या होता है कि जो, जो भी यहाँ पे क्षेत्रीय दल या केंद्रीय दल होते हैं वो क्या होते हैं, मिलजुल के काम करते हैं। सो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। देखिए उसके बाद बयालीस नंबर प्रश्न कहता है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर विधान बनाने की शक्ति देता है? तो ये अनुच्छेद दो सौ उनचास देता है। ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद तैंतालीस नंबर प्रश्न कहता है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव निम्नलिखित में से किसने दिया? तो ये जो बलवंत राय मेहता समिति ने दिया था, जिसके बाद क्या हुआ, पंचायती राज व्यवस्था लागू हुआ था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद चौवालीस नंबर प्रश्न कहता है कि बलवंत राय मेहता समिति ने निम्नलिखित में से किस अंग को अत्यधिक शक्तिशाली बनाने का जो निर्णय दिया था? तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कौन हो जाता है, यहाँ पे ग्राम पंचायत हो जाता है। सो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत यूजफुल अगर साबित हो रहा है तो निश्चित रूप से वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है, और अपने दोस्तों में शेयर करिए, ठीक है, क्योंकि इससे ज़्यादा करेक्ट आंसर आपको कहीं नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे आपको मिलेंगे, ठीक है। और चैनल पर जुड़ जाइए क्योंकि आगे आने वाला जो एग्जाम है उसके भी आंसर की आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। तो निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पैंतालीस नंबर प्रश्न कहता है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्थाओं को कितने कार्य जो है सौंपे गए थे? तो उनतीस कार्य, कुल कितने? उनतीस कार्य। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद छियालीस नंबर प्रश्न कहता है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान को कौन सी, भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ा गया, तो भाग नौ ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं सैंतालीस नंबर प्रश्न की कि किस यदि राज्यसभा किसी संविधान संशोधन विधेयक पर लोकसभा से असहमत हो तो क्या विकल्प रह जाता है? तो देखिए, अगर कोई संविधान संशोधन विधेयक है तो वो पारित नहीं होगा, क्योंकि दोनों को अलग-अलग पारित होना जरूरी होता है। सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद अड़तालीस नंबर प्रश्न कहता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? पहले पचास था, अभी अभी इक्यावनवां राज्य बना है। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, इक्यावन राज्य हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है उनचास नंबर प्रश्न कहता है कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। सो सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, उनचास नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद पचास नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान में के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है? देखिए, राष्ट्रीय आपातकाल बावन के तहत और वित्तीय आपातकाल साठ के तहत, तो सी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं शीत युद्ध के दौरान जर्मनी का एकीकरण किस वर्ष हुआ? तो फिर से वही सवाल है यहाँ पे उन्नीस सौ अक्टूबर उन्नीस सौ यानी कि तीन अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे। उसके बाद बावन नंबर प्रश्न की बात करते हैं हम लोग, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन हैं? देखिए, प्रथम महासचिव इस यहाँ पे जो है आपको ट्रिगिवी लाई हो जाएगा, ट्रिगिव लाई हो जाएगा। यूथ हार्ट जो है एशिया से प्रथम थे, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के प्रथम पूछ रहा है यहाँ पे, सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ट्रिगिव लाई, ए ऑप्शन सही। उसके बाद तिरपन नंबर प्रश्न कहता है कि ताशकंद समझौता कब हुआ? तो देखिए, ताशकंद समझौता जो है ना आपको उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, सो ये आपका जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद जो है चौवन नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के किस महत्वपूर्ण निर्णय में कहा गया कि कोई संवैधानिक संशोधन द्वारा हमारे मौलिक अधिकारों में कोई कटौती नहीं की जा सकती। ये केशवानंद भारती केस उन्नीस सौ तिहत्तर था, सो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं पचपन नंबर प्रश्न की कि संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है। तो याद रखिए ये जो है आपको मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। सो सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। इसके बाद छप्पन नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि देश की रक्षा करना कर्तव्य किस कोटि में आता है। देश का रक्षा करना का कर्तव्य किस कोटि में आता है? तो याद रखिए ये जो है आपको मौलिक कर्तव्य में आता है, ठीक है। मौलिक देश के जो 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 संपत्तियां हैं या देश की रक्षा है, ये सब क्या है, मौलिक कर्तव्य है। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद जो है संतावन नंबर प्रश्न कहता है कि चुनाव अंक निकालकर मतों की गणना करने की पर किस प्रणाली के अंतर्गत आती है? देखिए ये वोट वोट का जो अलग अलग विधि होता है ना उसके बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम यानी कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली इसका सही आंसर हो जाएगा। अंठावन नंबर प्रश्न कहता है कि कैबिनेट में मेहराब की आधारशिला किसे कहा जाता है? तो कैबिनेट कैबिनेट में जो है सबसे महत्वपूर्ण होता है प्रधानमंत्री, क्योंकि ये इस्तीफा दिया तो खेल खत्म, सरकार खत्म हो जाएगी, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रधानमंत्री। उसके बाद उनसठ नंबर प्रश्न कहता है कि राज्यों के शासन में कि, किसे केंद्र का अभिकर्ता कहा जाता है? तो केंद्र का जो एजेंट होता है ना वो राज्य में वो राज्यपाल होता है, ठीक है, क्योंकि इसकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। सो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न अब आप हम लोग देखेंगे कि राज्यसभा की सदस्यता के लिए कितनी न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है? तो राज्यसभा की सदस्यता के लिए कम से कम तीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। सो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों वीडियो लाइक जरूर करिएगा, ठीक है, अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर करिए इसको। उसके बाद इकसठ नंबर प्रश्न कहता है कि विधान परिषद का अध्यक्ष किसे कहा जाता है? तो देखिए विधान परिषद का सॉरी विधान परिषद के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है, यहाँ पे प्रश्न है। तो यहाँ पे जो आपका सभापति कहा जाता है, ठीक है, विधान परिषद के जो अध्यक्ष होते हैं उसको सभापति कहा जाता है। सो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद बासठ नंबर प्रश्न है कि राज्य विधानमंडल में विधान परिषद को जाना जाता है उच्च सदन के नाम से। किस सदन के नाम से जाना जाता है? उच्च सदन के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तिरसठ नंबर प्रश्न कहता है कि बिहार विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए विधानसभा में दो सौ तैंतालीस, विधान परिषद में पचहत्तर। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। विधान परिषद में कितना? पचहत्तर, डी ऑप्शन सही। इसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पे चौंसठ नंबर सवाल का कि विधानसभा में बैठक के लिए गण गणपूर्ति के लिए जो यहाँ पे कम से कम कितने सदस्यों की उपस्थिति आवश्यक होती है? तो दस या एक बट्टा दस, सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद पैंसठ नंबर प्रश्न कहता है कि एक साल में विधानसभा के कितने अधिवेशन आवश्यक होते हैं? तो देखिए दो अधिवेशनों के बीच छः महीने से ज़्यादा का गैप नहीं हो सकता, सो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद छियासठ नंबर प्रश्न क्या कहता है कि मौलिक अधिकार के अभिरक्षक कौन होता है? तो देखिए मौलिक अधिकारों को जो है यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय रक्षा करता है, सो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई भी कानून जो मौलिक अधिकारों को हनन करता है उसको जो है उच्च न्यायालय खत्म कर देती है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद सड़सठ नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय न्यायपालिका किस प्रक्रिया के अंतर्गत कार्य करती है? तो ये कानून के द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो होती है, विधि के द्वारा स्थापित जो प्रक्रिया होती है उसके अंतर्गत काम करती है, सो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद जो है अड़सठ नंबर प्रश्न कहता है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश में सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? देखिए उच्च न्यायालय है यानी कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट नहीं है, यहाँ पे हाई कोर्ट की बात कर रहा है, ठीक है, हाई कोर्ट। तो हाई कोर्ट जो है यहाँ पे बासठ वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बासठ वर्ष यहाँ पे जो सही आंसर आपका हो जाएगा। सो सी आंसर यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं उनहत्तर नंबर प्रश्न की कि भारतीय न्यायपालिका का, का शीर्ष न्यायालय कौन होता है? तो देखिए भारतीय न्यायपालिका जो भी भारत में है उसका सबसे ऊंचा पद सर्वोच्च न्यायालय होता है, सो बी ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ठीक है, उनहत्तर का।
सत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है? तो ये प्रथम अनुच्छेद में ही कह दिया गया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं इकहत्तर नंबर प्रश्न की कि भारतीय योजना आयोग कब समाप्त कर दिया गया? तो ये 2014 में समाप्त कर दिया गया था। सो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न की बात करते हैं कि मेक मोहन रेखा कहाँ है। देखिए यहाँ पे जो है आपको राज्यों का नाम दे दिया है। अब यहाँ पे जो ये प्रश्न जो है आपका गलत भी हो सकता है। क्यों? देखो, क्योंकि और मेक मोहन रेखा चीन से लगने वाली लाइन को बोलते हैं। अब चीन का जो चीन जो लगती है वो यहाँ पे जो है जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पे आपका जम्मू कश्मीर दोनों से लगती है। लेकिन एक सेंस में जम्मू कश्मीर सही हो सकता है। क्यों? क्योंकि देखिए मेक मोहन रेखा जब निर्धारित किया गया था तो वो भारत और चीन के बीच में किया गया था, ठीक है। सो यहाँ पे जो है भारत और चीन के बीच में जो निर्धारण किया गया तो वो जम्मू कश्मीर वाला जो भारत का राज्य है वो तिब्बत से लगता है, ठीक है। सो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। बहत्तर का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए बहत्तर, बहत्तर का जो है जिन लोगों ने जम्मू कश्मीर लगाया है उनके सही होने की संभावना यहाँ पे ज़्यादा हो जाएगी। उसके बाद तिहत्तर नंबर प्रश्न क्या कहता है कि देश में आंतरिक गड़बड़ी के कारण संकटकालीन स्थिति की घोषणा कब हुई थी? तो देखिए यहाँ पे जो है याद रखिए कि देश में जो आंतरिक गड़बड़ी के कारण संकटकालीन स्थिति की जो घोषणा हुई थी ना वो 1975 में हुई थी इंदिरा गांधी के समय में। सो बी ऑप्शन यहाँ सॉरी सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चौहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग थे? कुल छह अंग थे। सो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पचहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का तत्वाधान यानी कि निशस्त्रीकरण का आयोग कब गठित किया गया था? तो याद रखिए ये जो है आपको उन्नीस सौ बावन में गठित किया गया था। सो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे प्रश्न मैंने आपको बताए हुए ऑलरेडी बहुत अच्छे से क्लियर करवाया हुआ है। उसके छिहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस, देखिए अब यहाँ पे आता है एक थोड़ा सा पेज, इसका जो है ये प्रश्न जो है ना मैं सिरे से खारिज कर देता हूँ क्योंकि इस, इसका जो आंसर है वो स्वामी सहजानंद होगा। क्या होगा? स्वामी सहजानंद। क्यों? क्योंकि अखिल भारतीय किसान का कांग्रेस का ही जो आगे चल के अखिल भारतीय किसान सभा नाम पड़ गया था, ठीक है, जिसके अध्यक्ष कौन थे? स्वामी सहजानंद थे। सो यहाँ पे छिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर ही कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पे ऑप्शन ही गलत है, ठीक है। वैसे कुछ लोग नेहरू कह रहे हैं लेकिन ये आंसर गलत होगा, इसका सही आंसर स्वामी सहजानंद होगा। उसके बाद जो है सतहत्तर नंबर प्रश्न की बात करते हैं हम लोग कि विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो ये एक दिसंबर को मनाया जाता है। सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अब अठहत्तर नंबर प्रश्न देखते हैं कि बिहार सर्वप्रथम जो है किस राज्यों, किस राज्य में महिलाओं को जो यहाँ पे पंचायतों में पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया था? तो ये बिहार है। सो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, मैंने पहले ही आंसर बोल दिया। उसके बाद जो है उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि ब्रेजनेव, ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? तो यहाँ पे जो देखिए ब्रेजनेव जो है सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। सो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अस्सी नंबर प्रश्न कहता है कि प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? मार्शल टीटो थे। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्यासी नंबर प्रश्न कहता है कि किस विचारक ने, ने यह क्रूर अनिवार्यता कहा, युद्ध को जो है क्रूर अनिवार्यता यहाँ पे कहा था? तो याद रखिए ये ग्रीन ने कहा था। किसने कहा था? ग्रीन ने। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
बयासी नंबर प्रश्न कहता है कि किसने कहा कि शांति कायरों का सपना है? मुसोलिनी ने कहा था। बी ऑप्शन यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तिरासी नंबर प्रश्न क्या कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा बनाए रखने हेतु 1920 में किस संगठन की स्थापना हुई थी? ठीक है, तो ये जो है लीग ऑफ नेशन हुआ था, राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौरासी नंबर प्रश्न कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण का जो है यहाँ पे स्थापना कब हुआ, यानी कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी जो एजेंसी है इसकी स्थापना कब हुई? तो ये जो है उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके पचासी नंबर प्रश्न कहता है कि भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो भारत में जो प्रथम आम चुनाव है वो आपको उन्नीस सौ बावन में हुआ है। ठीक है, कब हुआ है? उन्नीस सौ बावन में। सो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करते हैं छियासी नंबर प्रश्न की कि भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत कब हुई? तो ये जो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। नई नई आर्थिक नीति, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आया था कब? यहाँ पे उन्नीस सौ इक्यानवे में। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उसका सतासी नंबर प्रश्न क्या कहता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ का जो स्थापना है ना वो उन्नीस सौ पैंतालीस में हो गया था। सो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अट्ठासी नंबर प्रश्न क्या कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो द हेग में है। सो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नवासी नंबर प्रश्न क्या कहता है कि गुट निरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए ये जो है गुट निरपेक्ष देशों का जो बेलग्रेड में हुआ था, कहाँ हुआ था? बेलग्रेड में। डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। उसके बाद नब्बे नंबर प्रश्न कहता है कि किस वर्ष पश्चिमी राष्ट्रों ने नाटो की स्थापना करी? उन्नीस सौ उनचास, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में। सो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि किसने कहा कि राजनीतिक मूल्यों का प्राधिकृत विनिधान है जो समाज के किसी, जो किसी समाज में बाध्यकारी होते हैं? तो ये डेविड ईस्टन ने कहा था। सो डी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इक्यानवे का बी ऑप्शन सही हो गया। अब उसके बाद बिरानवे नंबर प्रश्न क्या कहता है कि प्राचीन युग में राज्य का रूप क्या था? तो ये नगर राज्य थे। ठीक है, प्राचीन युग में जो है उत्तर भारत में नगर राज्य हुआ करते थे। सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद तिरानवे नंबर प्रश्न है कि किसने किसे सत्ता का सिद्धांत शास्त्री माना गया, यानी कि जो पावर थियरी इस, इसने किसने दिया था? ठीक है, देखिए पावर थियरी जो है ना आपको यहाँ पे हॉब्स ने दिया था। ठीक है, सो यहाँ पे जो सी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चौरानवे नंबर प्रश्न है कि पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? देखिए पॉलिटिक्स नामक जो पुस्तक है ना वो अरस्तु के द्वारा लिखा गया था। सो बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात करते हैं पंचानवे नंबर प्रश्न की कि किसे किसने कहा था मुझे स्वतंत्रता दो या मुझे मार दो। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जो है ना इसका सही आंसर, ये जो क्वेश्चन है ना इसमें ऑप्शन ही नहीं है। ठीक है, इसमें जो है आपको ऑप्शन ही नहीं दिएगा। क्यों?
क्योंकि इसका जो सही आंसर होगा वो हेनरी पैट्रिक होगा। क्या होगा? हेनरी पैट्रिक। कुछ जो है ना इस बार कुछ तो खराब हुआ है यहाँ पे, जो आंसर कुछ क्वेश्चन यहाँ पे तीन चार क्वेश्चन जो है गलत दिए गए हैं, ठीक है। तो हेनरी पैट्रिक इसका सही आंसर है। ये सब प्रश्न मैंने आपको बार बार पढ़ाए हुए हैं, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। उसके छियानवे नंबर प्रश्न क्या कहता है कि किसने मनुष्य जन्म, किसने कहा कि मनुष्य जन्म से स्वतंत्र किंतु हर जगह बेड़ियों से जकड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे जो आपका सही आंसर रूसो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रूसो। रूसो ने कहा था कि मनुष्य जो है जन्म से स्वतंत्र किंतु हर जगह बेड़ियों से जकड़ा हुआ होता है। संतानवे नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित नहीं है? तो देखिए पूंजीवादी जो है उदारवाद का यहाँ पे क्या है, समर्थक होता है। उदारवाद का जो विचारधारा होता है वो पूंजीवाद वाला होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मार्क्सवादी का पूछ रहा है तो यहाँ पे जो सिर्फ उदारवाद एक ही है पूंजीवाद वाला, सो ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अंठानवे नंबर प्रश्न है कि ए ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ याद रखिएगा कि एच जे लॉस्की हैं, ठीक है, एच जे लॉस्की इस पुस्तक के लेखक हैं। सो डी ऑप्शन सही हो गया। निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि भौतिक समानता का अर्थ है, भौतिक समानता का अर्थ क्या है? तो देखिए यहाँ पे भौतिक समानता का अर्थ जो होता है ना वो आपको यहाँ पे सामाजिक समानता होता है। क्या होता है? सामाजिक समानता यहाँ पे हो जाता है। सो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। भौतिक मतलब क्या? फिजिकल, फिजिकल इक्वालिटी का मतलब क्या है? आप समाज में सबका समान वैल्यू है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सौ नंबर प्रश्न और लास्ट प्रश्न है ये आपका कि किस सिद्धांत के अनुसार वर्गहीन समाज में न्याय उपलब्ध हो सकता है? तो देखिए यहाँ पे देखिए वर्गहीन, वर्गविहीन समाज की बात कर रहा था, ये मार्क्सवादी लोगों का विचारधारा होता है। सो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना सही हुआ। यदि सभी लोगों का पचास सही है तो अब तो बहुत अच्छा बात है। Best of luck and best of luck for next exam. अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी पता चले कि वो कितना सही बनाए कितना गलत बनाए। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे जो आएगा और भी आंसर की वो सब आपको जो है बहुत अच्छे से और हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ शुद्ध आंसर आपको मिल सके, ठीक है। तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों में। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। God bless you all, best of luck for next exam.